फिटकरी को मामूली समझने की भूल बिलकुल मत कीजे, क्योंकि इसके बहुत सारे फायदे हैं हमारी सेहत और हमारी खुबसूरती के लिए हलो एबरीवन, वेलकम टो डिवाइन केर, आज की वीडियो में हम फिटकरी के फायदों के बारे में बात करेंगे जादातर लोगों ने इसे अपने बुजूर्गों को यूज करते हुए देखा होगा एजे आफ्टर शेव, शेव के बाद वो फिटकरी का एक टुकड़ा लेकर अपने पूरे फेस पर उसको रब कर लेते थे और वो एक डिसिंफेक्टिंट का काम करता था, अगर कहीं कोई चेहरे पर कट लग गया है या ब्लीडिंग हो रही है उसको वो तुरंत रोग देता था, इसके साथ और भी बहुत सारे फायदे हैं फिटकरी के जिनको की आज हम डिसकस करेंगे फिटकरी को हम अलम के नाम से भी जानते हैं और इसका केमिकल नेम है पोटेशियम अलुमिनियम सल्फट दो रंकी होती है, रेड और वाइट ज़ादातर हम अपने घरों में वाइट अलम को यूज करते हैं फिटकरी को यूज करने का तरीका है कि हम सबसे पहले एक गरम तवे पर फिटकरी को डाल दें और जब वो पिंगल जाए तो हम गैस बंद कर दें उसके बाद हम इसे ठंडा होने दे ये वापस से क्रिस्टलाइज हो जाएगी और इसको अब हम पाउडर करके एक बॉटल में भरके रख सकते हैं ये फिटकरी हम यूज करेंगे तो हमें जादा बेनिफिट्स मिलेंगे अब हम डिसकस करेंगे कि फिटकरी को हम किस किस प्रॉबलम में कैसे यूज कर सकते हैं तो सबसे पहला यूज है कि हम फिटकरी को माउथवश की तरह यूज कर सकते हैं पर दुखवश बन कर तयार हो गया है। हमें इस से कुल्ले करने हैं दिन में दो बार। तो अगर हमारे दांतों में कोई स्मेल बद्बू आ रही है, उससे हमें छुटकारा मिलेगा। कई बार दांतों में बेक्टीरियल ग्रोथ की वजह से हमारे दांत डिके होने लगते हैं कि हम फिटकरी को डियोडरेंट की तरह यूज कर सकते हैं, पसीने की बदबू को हटाने के लिए बहुत सारे लोगों को बहुत जादा स्मेल आती है उनके शरीर में, तो उन्हें क्या करना चाहिए कि अपने नहने के पानी में जो फिटकरी है उसका पाउडर मिक्स कर लें और जब आप उस पानी से नहाएंगे तो जो शरीर में एक स्मेल आरही थी बहुत जादा पसीने की बदबू थी उन सबसे भी छुटकारा मिलेगा, यहां पर एक चीज का ध्यान रखना है कि यह पानी हमारी आंख में नहीं जाना चाहिए क्योंकि यह हमारी आंख को डैमेज कर सकता है तो हमें अपनी आंखों को इससे बचाना होगा फिटकरी को हम क्रैक्ड हील को ठीक करने में यूज कर सकते हैं फटी एडियों को ठीक करने के लिए तो यहां पर हमें फिटकरी का पाउडर लेना है और उसमें हमें गोले का तेल मिला लेना है कोकोनट ओयल मिक्स करने के बाद उसको एक बॉटल में भरके रख लीजे और अपनी एडियों पर हर दिन एप्लाइ कीजे थोड़े दिन यूज करने के बाद जो हमारी एडिया है जो महाँ पर डेड सल से कठी हो गई थी या वह बहुत भट गई थी वहील होनी शुरू हो जाएगी और हमारी हील्स ए फिटकरी के पानी से जब प्राइवेट पार्ट्स को वाश किया जाता है तो वहां की हाईजीन मिंटेन होती है और इन सभी चीजों को जो मैंने आप से डिसकस किया वह सारी प्रॉब्लम्स में भी बहुत अच्छा रिलीफ मिलता है नेक्स्ट यूज है कि कहीं चोट लग कोई घाओ है या बहुत जादा ब्लीडिंग हो रही है वहां पर भी हम फिटकरी को यूज कर सकते हैं तो आप फिटकरी का जो पाउडर है उसको भी डारेक्ट अपलाई कर सकते हैं उस एरिया पर या फिर पानी में मिक्स करके उस पानी से जब हम घाओ को या चोट को धोई या कोई ब्लीडिंग हो रही है वहां पर इसको एपलाई करेंगे तो जो ब्लीडिंग है वो रुख जाएगी क्योंकि इसमें एंटिसेप्टिक प्रॉपर्टीज है वह हमारा घाओ जो चोट है वह भी बहुत जल्दी हीलोनी शुरू हो जाएगी नेक्स यूज है कि जिन को ओपन पॉर्टीज की प्रॉबलम है तो वहां भी हम फिट्करी को यूज कर सकते हैं अपनी स्किन केर के लिए फिट्करी को हमें पानी में मिक्स करके एक का सल्यूशन बनाना है यहां पर बहुत डाइल्यूट नहीं रखना है हम हमें उसको एक कंसंट्रेटीज सल्यूश है वहां पर लगाने के बाद थोड़ी दिर रहने दीजे उसको और फिर साफ पानी से अपनी चेहरे को धो लीजे तो जो ओपन पोर्स है वो धीरे धीरे श्रिंक होने शुरू हो जाएंगे यूंकि फिट करी में एस्टेंजिन प्रॉपर्टीज होती है एस्टेंजिन प्रॉ होगी और जिन लोगों के ओपन पोर्स की प्रॉबलम है वो भी दूर होगी यहां पर एक चीज का हमें ध्यान रखना है कि हमें इसको बहुत जादा यूज नहीं करना है क्योंकि कई बार स्किन काली हुनी शुरू हो जाती है फिट करी का यूज हम एक्जिमा और इचिंग क करके और उसको एपलाई करेंगे अफेक्टेड एरिया पर तो हमें खुझली से और एक्जिमा की प्रॉबलम में भी धीरे धीरे रिलीफ मिलना शुरू होगा हम फिट करी को यूज कर सकते हैं सिर में जूएं अगर किसी के हो गई हैं लीस तो उसको दूर करने के लिए भी ह हम यूज कर सकते हैं तो वही हमें फिट करी के पानी को अपनी स्कैल्क पर लगा देना है दस मिनिट उसकी मसाज करते रहें और उसके बाद किसी माइल्ड शेंपू से बालों को धो लें वीक में एक बार इसको यूज करें काफी कुछ रिलीफ मिल जाएगा अगर फिर भी रह जाती है तो आप इसको वीक में एक बार आगे रिपीट करते रहें फिट करी का यूज हम सबजियों को साफ करने में भी कर सकते हैं फिट करी का पानी हमें बनाना होगा और उसमें सबजी को डुबो कर रग दे करीबन 5-10 मिनिट तो हमारी जो सबजियां हैं जो भी उसम नीचे बैट जाएंगी उसके बाद हम इसे साफ पानी में धोले और यह यूज करने के लिए तयार हैं हम फिट करी को पानी साफ करने के लिए भी यूज कर सकते हैं पोटेबल बनाने के लिए तो इसके लिए हमें क्या करना होगा सबोज हमें 10 लीटर पानी को साफ करना है तो दस लीटर पानी के लिए हमें 100 ग्रेम फिटकरी की जरूरत होगी, तो फिटकरी का पाउडर आप उसमें मिक्स कर दीजे, करीबन पांच मिनिट करते रहिए और उस पानी को एक तरफ सेटल होने रख दीजे, थोड़े दिर में impurities नीचे बैटनी शुरू हो जाएंगी, अब हमें इस पानी को चान लेना है, पानी चानने के लिए हमें साफ कपड़े को यूज करना है, दूसरे बरतन में चान ले, ये जो साफ पानी हमारे पास आगया, ये पीने योग्या है, तो आज की वीडियो में हम आज की वीडियो में इतना ही, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, झाल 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